निदिगर्ग का प्यार भरा नमशकार, भ्रस्पतिवार वरत कथा प्राचिन समय की बात है कि एक नगर में एक बड़ा वैपारी रहता था वह जहाजों में माल लदवा कर दूसरी देशों में भीजा करता था वह जिस परकार अधिक धन कमाता था, उसी परकार जी खोल कर दान भी करता था प्रंतो उसकी पत्नी अत्यंत कंजूज थी, वह किसी को एक दमडी भी देने नहीं देती थी एक बार से जब दूसरे देश वैपार करने गया, तो पीछे से ब्रसपती देव ने साधु भेश में उसकी पत्नी से भिक्षा मांगी वैपारी की पत्नी ब्रसपती देव से बोली कि हे साधु महराज, मैं इस दान और पुन्य से तंग आ गई हूँ आप कोई ऐसा उपाई बताएं जिससे मेरा सारा धन नष्ट हो जाए और मैं आराम से रह सकूँ मैं यह धन लुपता हुआ नहीं देख सकती ब्रसपती देव ने कहा कि हे देवी तुम बड़ी विचित्र हो, संतान और धन से कोई दुखी होता है अगर अधिक धन है तो इसे शुप कार्यों में लगाओ, कोवारी कर्ण्याओं का विभा कराओ, विद्याल्या और बाग वगीचों का निर्मान कराओ ऐसे पुन्या कार्य करने से तुम्हारा लोग परलोग सार्थक हो जाएगा प्रतु सादु की इन बातों से वैपारी की पत्नी को खुशी नहीं हुई उसने कहा मुझे ऐसे धन के वशक्ता नहीं है जिसे मैं दान दूँ तब ब्रस्पती देव बोले यदि तुम्हारी ऐसी इच्छा है तो तुम एक उपाय करना साद ब्रस्पती वार घर को गोबर से लीगना अपने केशों को पीली मिट्टी से धूना केशों को धोते समय सनान करना वैपारी से हजामत बनाने को कहना भोजन में मास मजिरा खाना कपड़े अपने घर धूना ऐसा करने से तुम्हारा सारा धन नश्ट हो जाएगा इतना कहकर ब्रस्पती देव अंतरध्यान हो गए वैपारी के पत्ती ने ब्रस्पती देव के कहे अनुसार साथ ब्रस्पतिवार वैसा ही करने का निश्चय किया केवल तीन ब्रस्पतिवार ही वीदे थे कि उसी समस्थ धन समपत्ती नश्ट हो गई वह परलोक सिधार गई जब वैपारी वापस आया तो उसने देखा कि उसका सब कुछ नश्ट हो चुका है उस वैपारी ने अपनी पुत्री को सांत्वना दी और दूसे नगर में जाकर बस गया वह वह जंगल से लकड़ी काट कर लाता और शहर में बेचता इस तरह वह अपना जीवन व्यतीत करने लगा एक दिन उसकी पुत्री ने दही खाने की इच्छा प्रकट की लेकिन वैपारी के पास दही खरीदने के पैसे नहीं थे वह अपनी पुत्री को आश्वासन देकर जंगल में लकड़ी काटने चला गया वहाँ एक प्रिक्ष के नीचे बैठ कर अपनी पूर्वदशा पर विचार कर रोने लगा उस दिन ब्रसपती वार था तब ही वहाँ ब्रसपती देव सादू के रोप में सेट के पास आई और बोले हे मनुश्य तो इस जंगल में किस चिंता में बैठा है तब वैपारी बोला कि हे महराज आप सब कुछ जानते हैं इतना कहकर वैपारी अपनी कहानी सुना कर रो पड़ा ब्रसपती देव बोले कि देखो बेटा तुम्हारी पत्नी ने ब्रसपती देव का अपमान किया था इसी कार्म तुम्हारा यह हाल हुआ है लेकिन अब तुम किसी प्रकार की चिंता मत करो तुम गुरुबार के दिन ब्रसपती देव का पाठ करो दो पैसे के चनी और गुड को लेकर जल के लोटे में शक्कर डाल कर वेह अमरित और परसाद अपने परिवार के सदस्यों और कथा सुनने वालों में बाट दू स्वायम भी परसाद और चरनामरित लो भगवान तुम्हारा अवश्य कल्यान करेंगे सादू की बात सुनकर वैपारी बोला कि महराज मुझे तो इतना भी नहीं बचता कि मैं अपनी पुत्री को दहीं ला कर दे सकूँ इस पर सादू जी बोले कि तुम लकडियां शहर में बेचने जाना तुम्हें लकडियों के दाम पहले से चोगने मिलेंगे जिससे तुम्हारे सारे कार्या सिद्ध हो जाएंगे उसने लकडियां काटी और शहर में बेचने के लिए चल पड़ा उसकी लकडियां अच्छे दाम में बीक गई जिससे उसने अपनी पुत्री के लिए दही लिया और गुरुवार की खता हेतु चना गोड लेकर कथा की और परसाद मानकर स्वायम भी खाया उसी दिन से उसकी सभी कठनाया दूर होने लगी प्रन्तो अगले ब्रेस्पतिवार को वह कथा करना भूल गया अगले दिन वहां के राजा ने एक बड़े यग्य का आजोजन कर पूरे नगर के लोगों के लिए भोज का आयोजन किया राजा की अग्यानुसार पूरा नगर राजा के महल में भोज करने गया लेकिन वैपारी और उसकी पुत्री तनिक विलंब से पहुँचे इसलिए उन दोनों को राजा ने महल में ले जाकर भोजन कराया जब वे दोनों लोट कर आये तब राणी ने देखा कि उसकी खूंटी पर टंगा हुआ हार गायब है राणी को वैपारी और उसकी पुत्री पर संदेव हुआ कि उसका हार उन दोनों ने ही चुराया है वहां उन्होंने ब्रहसपती देवता का समरण किया ब्रहसपती देव ने प्रकट होकर वैपारी को उसकी भूल का आभास कराया उन्हें सलाह दी कि गुरुवार के दिन कैद खाने के दरवाजे पर तुम्हें दो पैसे मिलेंगे उन से तुम चने और मुनक का मंगवा कर विदी पूर्वक ब्रहसपती देवता का पूजन करना तुम्हारे सब दुख दूर हो जाएंगे ब्रहसपती वार को कैद खाने के द्वार पर उन्हें दो पैसे मिलें बाहर सर्क पर एक इस्त्री जा रही थी वैपारी ने उसे बुला कर गुड और चने लाने को कहा इस पर वैपारी ने उसे बुला कर कहा कि हे बहन मुझे ब्रहसपती वार की कथा करनी है तुम मुझे दो पैसे का गुड चना ला दो ब्रहसपती देव का नाम सुनकर वैपारी बुली कि भाई मैं तुम्हें अभी गुड चना ला कर देती हूँ मेरा एकलोता पुत्र मर गया है मैं उसके लिए कफन लेने जा रही थी लेकिन मैं पहले तुम्हारा काम करूँगी उसके बाद अपने पुत्र के लिए कफन लाऊँगी वह इस्तरी बाजार से वैपारी के लिए गुड चना ले आई स्वयम भी भ्रहसपती देव की कथा सुनी कथा के समापत होने पर वह इस्तरी कफन लेकर अपने घर गई घर पर लोग उसके पुत्र की लाश को राम राम सत्य कहते हुए शमशान ले जाने की तैयारी कर रहे थे इस्तरी बोली मुझे अपने लड़के का मुख देख लेने दो अपने पुत्र का मुख देख कर उस इस्तरी ने उसके मुँ में परशाद और चरनामरित डाला परशाद और चरनामरित के प्रभाव से वे पुन्हे जीवित हो गया पहली इस्तरी जिसने ब्रहसपती देव का निरादर किया था वह जब अपने पुत्र के विवा है तू पुत्र वदू के लिए गहने लेकर लोटी और जैसे ही उसका पुत्र घोडी पर बैट कर निकला वैसे ही घोडी ने ऐसी उचाल मारी कि वह घोडी से गिरकर मर गया यह देखकर इस्त्री रो रो कर ब्रस्पती देव से ख्षमा जाचना करने लगे उस इस्त्री की जाचना से ब्रस्पती देव सादू भेश में वहां पहुँच कर कहने लगे कि देवी तुम्हें अधिक विलाप करने की जरूरत नहीं है यह ब्रस्पती देव का अनादर करने के कारण हुआ है, तुम वापस जाकर मेरे भक्स से शमा मांग कर कथा सुनो, तब ही तुम्हारी मनुकामना पूर्ण होगी, जेल में जाकर उस इस्त्री ने व्यपारी से माफी मांगी और कथा सुनी, कथा के उपरांथ वह परशाद और चर्नाम्रित लेकर अपने घर वापस गई घर आकर उसने चरनामरित अपने मृत पुत्र के मुख में डाला चरनामरित के प्रभाव से उसका पुत्र भी जीवित हो उठा उसी रात ब्रसपती देव ने राजा के सपने में आए और बोले कि हे राजन तुने जिस व्यपारी और उसकी पुत्री को जेल में कैद कर र राजा ने उस व्यपारी और उसकी पुत्री को रिहा कर दिया और उन्हें आधा राजय देकर उसकी पुत्री का विवा उच्च कुल में करवाकर दहेज में हीरे ज्वहराद दिये बोलो ब्रसपती महराज की जै